त्रिलोचन सिंह वजीर हत्याकांड के मामले में दिल्ली पुलिस ने multiple टीम्स बनाई हैं उन दो संदिग्धों को गिरफ्तार करने के लिए, जो दो संदिग्ध T.S वजीर के साथ उस फ्लैट में थे जिस फ्लैट में उनकी निर्मम हत्या की गई है। दिल्ली पुलिस ने सर्च ऑपरेशन शुरू किया है हरप्रीत सिंह और हरमीत सिंह को गिरफ्तार करने के लिए। त्रिलोचन सिंह वजीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के पूर्व एमएलए से एमएलए थे, डिस्ट्रिक्ट गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के पूर्व चेयरमैन, और इस समय भी उनके बारे में ये कहा जाता है कि वो डिस्ट्रिक्ट गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के निर्देशक, यानी एक तरह से एडवाइजरी का काम भी वही कर रहे थे और सिख समुदाय में उनकी सिख समुदाय में उनको एक बड़े नेता के तौर पे देखा जाता था। ट्रांसपोर्टर्स ने आज पूरे दिन हड़ताल करके रखी और ट्रांसपोर्टर्स ने जो हड़ताल की, उस हड़ताल के बाद उन लोगों की मांग भी यही थी कि सरदार T.S वजीर, त्रिलोचन सिंह वजीर की हत्या के मामले में पुलिस को जल्द से जल्द कार्रवाई करनी चाहिए और संदिग्धों को गिरफ्तार करना चाहिए और उन तमाम लोगों के चेहरों से नकाब उतारने चाहिए जो लोग इस हत्याकांड में शामिल हैं। हमारे पास जो जानकारी है उसके मुताबिक दिल्ली पुलिस की लोकल टीम और क्राइम ब्रांच के स्पेशल सेल इस मामले की तहकीकात कर रहा है। उसके अलावा और भी टीमें बनाई गई हैं जिन टीमों को अलग-अलग काम दिए गए हैं ताकि ये मालूम किया जा सके कि आखिरकार इस हत्या के पीछे हाथ किसका है और हरप्रीत और हरमीत किस हद तक इस पूरे हत्याकांड में शामिल हैं। दो टीमें जम्मू भेजी गई हैं, एक टीम को अमृतसर भेजा गया है क्योंकि हरप्रीत ने यह कहा था कि वो अमृतसर रहता है तो अमृतसर भी एक टीम भेजी गई है। बाकी टीमें दिल्ली में हैं, मामले की पड़ताल कर रही है। एक बोर्ड बनाया गया था जिस बोर्ड को पोस्टमार्टम करने के लिए कहा गया था और मेरी जानकारी के मुताबिक T.S वजीर की शरीर का पोस्टमार्टम हो चुका है। पोस्टमार्टम होने के बाद उनका शरीर उनका शरीर जो है उसको लेकर सिख समुदाय के, के कुछ लोग और उनके परिवार के लोग दिल्ली से अब से शायद एक घंटे के बाद या हो सकता अभी निकल गए होंगे और वो जम्मू पहुंचेंगे और जम्मू में कल या तो 12 बजे या 12 बजे के बाद किसी भी समय सरदार T.S वजीर उनका अंतिम संस्कार होगा। ये जानकारी मुझे उनके परिवार के लोगों से और सिख समुदाय के साथ जो जुड़े हुए लोग हैं उन लोगों से मुझे मिली। उन्होंने मुझे कहा कि कल या तो 12 बजे इनका संस्कार होगा या 12 बजे के बाद किसी भी समय संस्कार हो सकता है। ये बात भी उनने कही कि उनका शरीर लेकर हम लोग दिल्ली से जम्मू आएंगे तो ज़रूर, लेकिन किसी को भी उनको, उनके शरीर को देखने की इजाज़त नहीं होगी। परिवार के लोगों के अलावा कोई भी व्यक्ति उन्हें नहीं देखेगा, उनका शरीर पैक्ड रहेगा और उसके बाद सीधा उस शरीर को लेकर शमशान घाट जाया जाएगा जहां पर उनका अंतिम संस्कार होगा। मेरी जानकारी के मुताबिक जो टीमें भेजी गई हैं उसके अलावा पुलिस ने ये कहा है वो फ्लैट मोती नगर में जहां पर हत्या हुई है जनवरी के महीने में किराए पर लिया गया था और मालिक मकान से ये कहा गया था कि 10 सितंबर को हम ये फ्लैट खाली कर देंगे।
पुलिस जो है इस मामले की पड़ताल कर रही है और जानने की कोशिश कर रही है कि क्या कहीं ऐसा तो नहीं हुआ है कि जुलाई के महीने में ये सारा मर्डर जो है वो प्लान किया गया, लेकिन तब नहीं हो सका और उसके बाद अब जब सितंबर के महीने में ये हत्या हुई है। पुलिस के मुताबिक मोटिव, मकसद क्या था इस हत्या का, वो तभी क्लियर होगा जब दोनों जो संदिग्ध हैं वो गिरफ्तार होंगे। और ये भी कहा गया है, पुलिस ने कहा है कि वो व्यक्ति, जिस व्यक्ति से हरप्रीत, जो इसमें एक संदिग्ध हैं, बात की थी, फोन के ऊपर बात की थी, उस व्यक्ति ने वजीर के भाई को, सरदार T.S Wazir के भाई को ये बताया है, वो रिटायर्ड पुलिस कर्मी हैं, उन्हें ये बताया और बात बात की, फ़ोन पर बात की, तो उसके बाद उन्होंने पुलिस को इन्फॉर्म किया, पुलिस को इन्फॉर्म किया, उसके बाद पुलिस ने इमीडिएटली हरप्रीत और हरमीत को ढूंढने का काम शुरू किया। हर हरमीत सिंह इस मामले में एक संदिग्ध हैं। हरमीत सरदार T.S Wazir के घर के सामने रहते थे। पुलिस के मुताबिक ये भी पड़ताल में निकल कर आया है, वजीर जो है वो कनाडा जा रहे थे क्योंकि उनकी सुपुत्री, उनकी पोती का जन्म हुआ है। उनके बेटे जो हैं वो कनाडा में रहते हैं। उनकी धर्मपत्नी के बारे में भी कहा जाता है कि वो भी कनाडा में हैं और इन बहू जो है सरदार T.S Wazir की वो भी वहीं पर हैं। पुलिस ने यह भी कहा है कि हरप्रीत सिंह वजीर को जानता था और हरप्रीत ये भी जानता था कि सरदार T.S Wazir को कनाडा अपने बेटे से और अपनी पोती से मिलने जाना है। हरप्रीत वजीर से मिला और अपने ये भी कहा जा रहा है कि हरप्रीत जब पहली बार सरदार T.S Wazir से मिला था तो उसने अपने आप को पत्रकार बताया था, ये कहा था कि मैं एक मैं एक पत्र मैं एक पत्रकार हूँ और एक न्यूज़ अखबार में चलाता हूँ और एक वेबसाइट में चलाता हूँ जिसको पूरी दुनिया देखती है। और ये भी कहा था कि मैं आपका इंटरव्यू करूँगा, आपकी स्टोरियाँ छापूंगा, ये भी कहा था। पुलिस के मुताबिक हरप्रीत वजीर से तब मिला जब वो जम्मू से दिल्ली आए। वजीर को उसने कहा कि वो उसके फ्लैट पर रह सकता है जब तक वो कनाडा जाने से पहले वो उनके फ्लैट पर रह सकता है। पुलिस ने यह भी कहा कि हरप्रीत ने यह भी कहा था कि मैं इनको एयरपोर्ट ड्रॉप करूंगा और दिल्ली से फ्लाइट बोर्ड करने से पहले वजीर ने एक वीडियो कॉल अपनी धर्मपत्नी को की थी, जिस वीडियो कॉल में हरप्रीत वजीर के साथ था। और ये भी कहा, दिल्ली पुलिस ने यह भी कहा, दिल्ली पुलिस ने इस मामले में कल एक मर्डर का मामला, एक हत्या का मामला जो है वो दर्ज किया और उसके बाद अब उसमें पड़ताल चल रही है। ये भी आपको ये बताएं कि कल, यानी बीते कल, सरदार T.S Wazir की डिकम्पोज्ड शरीर उनका जो है वो दिल्ली के बसई दारापुर इलाके से मिला था। ये भी आपको यहाँ पर जानकारी दे दें कि जो अभी तक जान, जानकारी हम जुटा पाए हैं उस जानकारी के मुताबिक सरदार T.S वज़ीर को मृत, मृतक पाया गया था वेस्ट दिल्ली के मोती नगर इलाके में। अच्छा, उसके बाद दिल्ली पुलिस ने मर्डर का मामला दर्ज किया। सड़सठ वर्षीय वजीर का प्लास्टिक के बैग से उनका जो सर है उसे रैप किया गया था, यानी प्लास्टिक का बैग उनके चेहरे के ऊपर रैप किया गया था और उनका शरीर जो है वो फ्लैट के वॉशरूम में पड़ा हुआ था। और इस फ्लैट को हरप्रीत सिंह, 31 वर्षीय हरप्रीत सिंह, जो खुद को अमृतसर का बताते हैं, बताते थे, उन्होंने इस फ्लैट को किराए पर लिया था जनवरी के महीने में और 10 सितंबर को उन्होंने ये फ्लैट खाली किया। अच्छा, पुलिस के मुताबिक वजीर दिल्ली 2 सितंबर को आते हैं, वो हरप्रीत सिंह और उसके दोस्त हरमीत सिंह के साथ इस किराए के फ्लैट में बसई दारापुर इलाके में रह रहे थे। हरप्रीत और हरमीत दोनों इस वक्त जो हैं गायब हैं और उनकी पुलिस, दिल्ली पुलिस ने टीमें लगा दी हुई हैं जो उनकी पड़ताल कर रही हैं, वो कहाँ पर हैं उनको ढूंढ रही हैं। उनकी कॉल डिटेल रिकॉर्ड्स एनालाइज किए जा रहे हैं, रेट्स अलग अलग जगह पर कंडक्ट की जा रही हैं। बुधवार तक उनका मोबाइल जो है वो काम कर रहा था, उसके बाद उनका मोबाइल स्विच ऑफ हुआ है। और वज़ीर का बेटा और धर्मपत्नी, जैसे मैंने आपको कहा, वो दिल्ली रात्रि में पहुंचे और इस समय परिवार के लोग जो हैं वो जम्मू पहुंच चुके हैं। क्राइम सीन मैनेजमेंट के इंचार्ज संजीव गुप्ता ने कहा कि चार मेंबर की टीम जो है वो बनाई गई है, वो स्पॉट पर पहुंची है, क्राइम एग्जिबिट सारे के सारे उनने कलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद ये भी कहा गया है, वजीर के भाई ने, उन्होंने ये क्लेम किया है कि उन्हें कनाडा जाना था 2 सितंबर को अपने परिवार से मिलने के लिए। जब कई दिनों तक उनको कोई खबर नहीं मिली तो उनकी फैमिली ने जम्मू पुलिस को इन्फॉर्म किया, जिसने बाद में दिल्ली पुलिस को अप्रोच किया। उसके बाद कल यानी 9 तारीख को दिल्ली पुलिस ने एक पीसीआर कॉल रिसीव की, जिस पीसीआर कॉल में मोतीनगर के इलाके से किसी ने कहा कि वो एक फ्लैट से बहुत बदबू आ रही है। स्पॉट पर पुलिस पहुंची, पुलिस ने ताला तोड़ा और उसके बाद उन्होंने पार्शली डिकम्पोज्ड सरदार T.S वज़ीर के शरीर को वहां पर वॉशरूम में पड़ा हुआ देखा। उसके बाद मोतीनगर थाने में ये इन्फॉर्मेशन मिली। स्पॉट पर पहुंचने के बाद टीम ने जब उस शरीर को देखा तो पता चला कि ये सरदार त्रिलोचन सिंह वजीर का शरीर है और ये पहचान जो है, उन्होंने ये कहा कि करीबी आदमी ने उनकी पहचान करी। आ, उसके बाद ये कि ये हमने भी पता करने की कोशिश की थी कि क्या ये गोलीकांड है या किसी ने छुरा मारा है या गला रेत कर हत्या की गई है। तो जो जिन लोगों ने सरदार T.S वज़ीर के शरीर को देखा है वो ये कहते हैं कि ये सारी बातें तो पोस्टमार्टम से मालूम पड़ेंगी, लेकिन ऐसा लगता है कि गोलीकांड नहीं है बल्कि गला घोंटकर उनकी हत्या की गई। अब सत्य क्या है वो आज पोस्टमार्टम तो हो चुका है, पुलिस हो सकता है पोस्टमार्टम की रिपोर्ट मीडिया के साथ अगर कल या परसों शेयर करती है, हम भी आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन फिलहाल जो है, फिलहाल क्लैरिटी नहीं है इसको लेकर कि क्या गला रेत कर हत्या की गई है, गला घोंट कर हत्या की गई है और उसके क्या गोली मारी गई है, क्या किया गया है, इसकी जानकारी अभी तक जो है वो पुलिस से हमें भी नहीं मिल पाई है और अभी पोस्टमार्टम में क्लियर होगा कि क्या गोली चली है या गोली नहीं चली है। जो अभी तक इंक्वायरी हुई है उसमें यह पता चला है कि सरदार T.S वज़ीर का परिवार हरप्रीत के संपर्क में आया, उसके बाद उसके बाद परिवार ने हरप्रीत से मालूम करने की कोशिश की कि हुआ क्या है, तो उन्हें बताया गया कि सरदार T.S वज़ीर ने फ्लाइट ली है दो सितंबर को कनाडा कनाडा के लिए, लेकिन अब वो फ्रैंकफर्ट में क्वारंटाइन में है। यानी हरप्रीत ने परिवार को यह बताया कि सरदार T.S वज़ीर मेरे साथ ही थे, लेकिन इस समय वो यहाँ से मैंने उनको फ्लाइट में बिठाया, दो सितंबर को वो यहाँ से उड़े और उड़ने के बाद अब वो फ्रैंकफर्ट में क्वारंटीन में है। लेकिन परिवार के लोगों को शक हुआ और उन्होंने अपने जो उनके सगे संबंधी हैं उनसे जम्मू में कांटेक्ट किया। उसके बाद पुलिस ने यह कहा कि उन्हें वज़ीर की फ़्लाइट टिकट जो कनाडा की है उसकी कॉपी अभी तक नहीं मिली है, लेकिन मोबाइल फ़ोन उन्होंने रिकवर किया रिकवर किया है जिसकी वो पड़ताल कर रहे हैं। हरप्रीत सिंह के बारे में ये कहा जा रहा है जो संदिग्ध नंबर एक है, उसने एक ती, तीसरे फ्लोर पर एक फ्लैट लिया था किराए के ऊपर जनवरी के महीने में और अपने पड़ोसियों को ये कहा था कि मैं जुडिशरी के इम्तिहान की तैयारी कर रहा हूँ। उन्होंने ये भी कहा है, एक पड़ोसी के मुताबिक हरप्रीत सिंह जो है एतवार के दिन वहीं फ्लैट में नजर आया। एतवार के दिन हरप्रीत सिंह ने एक ट्रक लाया और ट्रक में अपना सारा सामान फर्नीचर समेत भरा और वहां से चला गया। लोकल लोकल जो वहां के लोकल लोग हैं उन्होंने ये भी कहा है कोई सीसीटीवी कैमरा बिल्डिंग के बाहर नहीं है, चार एंट्रेंस गेट्स हैं बिल्डिंग के और पुलिस जो है सीसीटीवी कैमरा की फुटेज जो इर्द गिर्द के इलाके में सीसीटीवी कैमरा लगे हैं वहां से फुटेज की जो है वो पड़ताल कर रही है और जानने की कोशिश कर रही है आखिरकार इस सारे मामले में इन्वॉल्व कौन है, कौन लोग वो हैं जिन लोगों ने सर, सरदार T.S वज़ीर की हत्या में कलीदी रोल, सेंट्रल फिगर कौन लोग हैं, उसकी पड़ताल पुलिस कर रही है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने भी इस पर अफसोस का इजहार किया है, लेकिन मामला ये है कि सरदार T.S वज़ीर कोई आम खाम हस्ती नहीं थे, बल्कि सिख समुदाय के एक बड़े लीडर थे। नेशनल कॉन्फ्रेंस के पूर्व एमएलसी थे, गांधीनगर से चुनाव भी लड़ा उन्होंने और एक प्रबल और प्रबल दावेदार भी और एक ताकतवर नेता भी माने जाते थे। उनकी हत्या होती है दो तारीख को। दो तारीख से लेकर आठ तारीख तक किसी को पता नहीं चलता सरदार T.S वज़ीर कहां पर है। परिवार का कोई आदमी, परिवार के किसी आदमी को फोन करके इन्फॉर्म किया जाता है कि जी सरदार T.S वज़ीर तो कनाडा पहुंचे नहीं। कनाडा से परिवार के लोग जम्मू में परिवार से संपर्क करते हैं कि बताइए आखिरकार वो गए कहाँ, और अगर वो वहाँ से निकले हैं, फ्रैंकफर्ट में भी हैं, तो जाहिर सी बात है फ़ोन पर तो संपर्क करेंगे, वीडियो कॉल तो करेंगे, व्हाट्सअप कॉल तो करेंगे। ऐसा कौन सा ऐसा कौन सा कोविड का क्वारंटीन है जिस कोविड के क्वारंटीन में आप फ़ोन पर भी संपर्क नहीं कर सकते हैं? तो ये सारी चीज़ें अपने आप में संदिग्ध हैं। लेकिन सरदार T.S वज़ीर की मौत और सरदार T.S वज़ीर की हत्या, ये इस हत्या में जब पड़ताल होगी, उस पड़ताल से जो कुछ निकल कर आएगा वो एक बहुत बड़ा राजनीतिक भूकंप भी जम्मू कश्मीर में ला सकता है, क्योंकि ये कोई मामूली बात नहीं है। आपको ये याद कराना होगा यहाँ पर, जब चोपड़ा मर्डर केस जम्मू में हुआ था, चोपड़ा मर्डर केस में एक परिवार के तीन लोगों की हत्या हुई थी। उनकी हत्या के बाद सरदार T.S वज़ीर को गिरफ्तार भी किया गया था। कुछ देर के लिए वो जेल में भी रहे थे, लेकिन उसके बाद वो उस मामले में बरी हो गए थे। लेकिन इशू इस समय ये है, जैसे मैंने आपको बताया कि सरदार T.S वज़ीर की हत्या के बाद दिल्ली पुलिस अब पड़ताल कर रही है, मालूम करने की कोशिश कर रही है कौन लोग हैं जो इनकी सरदार T.S वज़ीर की हत्या में शामिल हैं। सरदार T.S वज़ीर की पड़ताल में क्या कुछ निकल कर आएगा वो आप तक के साथ शेयर करेंगे। लेकिन फिलहाल यही है कि कल के दिन में आज पोस्टमार्टम हो चुका है, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट तैयार हो जाएगी एक दो दिन में। पुलिस हो सकता है वो मीडिया के साथ शेयर भी करे, लेकिन जब तक हरप्रीत और हरमीत दोनों गिरफ्तार नहीं होते तब तक क्लैरिटी के साथ पता नहीं चलेगा कि आखिरकार सरदार T.S वज़ीर दो तारीख को जब हरप्रीत के फ्लैट पर गए, उसके बाद छः दिन तक क्या कुछ हुआ। एतवार के दिन जब हरप्रीत ने अपना सारा सामान वहां से निकाला और सामान निकाल कर वो फ्लैट खाली करके चले गए, क्यों खाली किया, हत्या कब हुई और हत्या का कारण क्या है, हत्या के पीछे कौन लोग हैं, ये वो सारी चीज़ें हैं जिनके ऊपर से पर्दा तब हटेगा जब दिल्ली पुलिस की जांच मुकम्मल होगी। लेकिन कई लोग वो भी हैं जो ये कह रहे हैं कि जम्मू कश्मीर पुलिस को भी दिल्ली पुलिस का की पूरी पूरी मदद करनी होगी ताकि ताकि साफ तौर पर वो सारे संदिग्ध और वो क्रिमिनल सामने आए जो लोग सरदार T.S वज़ीर की हत्या में शामिल हैं।